चलिक शुरू करते यह सबसे पहले भारत की जलवायु किस प्रकार की है तो भारत की जलवायु उस निकटिद्य मांसूनी प्रकार की है अब जलवाई और मौसम में क्या डिफरेंस होता है तो मौसम कुछ समय के लिए होता है जिसे अभी गर्मी पढ़ रही उसके बाद बरसात आएगी फिर ठंडी आ जाएगी और जो जलवाई होती है वो काफी लंबे समय तक का एक टाइम पिरियेड होता है कई सालों तक कई वर में आता है और बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जो हमारे भारत को उस न29ट बन दिए एक एक मांसून की जलवाई वाला देश बर बनाती है d vraiment कि मॉसीम सब्द सब्सक्राइब यहां पर राजस्थान फिर मध्रिप्रदेश तीज से हीज़ञा है बाद जजर ईता है पत्रिपुरेशन हराMr पश्चिम मंगाल त्रिपुरा और मिजोरम याद रखेगा उत्तर प्रदेश और बिहार से होकर करकरेखा नहीं गुजड़ती है अब करकरेखा किस डिगरी पर है साड़े तेज डिगरी परिस्तित है भारत की जलवाई को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हो सकते है तो PT के exam में जिस तरह से question पूछा जाएगा उसमें direct पूछा जाएगा कि निमन में से कौन-कौन से कारक जो भारत की जलवाई को प्रभावित करने वाले हैं अगर आप आरो या फिर वीडियो के exam की बात करें तो हो सकता है उसमें statement wise थोड़ा सा आपको concept भी पता होना चाहिए कि किस तरह से हमारी जलवाई को यह कारक प्रभावित कर रहे हैं यहां पर सभी चीजें डीटेल में देखेंगा सबसे पहले बात करें अक्षांस हमारी जलवाई को किस तरह से प्रभावित करते हैं तो सबसे पहले भी हमने देखा था जो एक्षांस रेखा हैं यहां पर भारत के उपर सिधे से स्खर्क करेखा सूर्य चमगा तब हमारे हां जैसे सितम्बर अ गया तो hace भोमत रहें कहा हमारी होती जा रहे है थी जा रहे कि अगरकरаласьoth maths दूर्श दूर जार जाकर में स्छा दिन मेंखında दिखार नहां magic अगर बात करें 0 degree पे तो यहां दिन रात का temperature सीम रहता है लग भक थोड़ा बहुत देफरेंस रहता है बसुसके बाद जब 0 degree से दीरे-दीरे मकर रेखा पर सोरे पहुंच जाएगा तो हमारे यहां से बहुत दूर हो जाएगा तब हमारे यहां सीधी करिणे नहीं पहुंचे प्रभावात करती है, आगे बात करेंगे हिमाले परिबस्त किस तरह हमारी जलवाई को प्रभावित करता है तो धुरूबबों से आने वाली जो हवाई होती है थन्डी हवाई, ये जैसे धुरूब है यहां पर सूर कभी भी सिधा दनेशंग केगा तो उत्री दुरूप से आने वाली जो हमाई होती हैं उनको हिमाले रोक लेता है इस तरह से हिमाले जो हमारी रक्षा करता है ठंडी हमाउं से इसके अलावा साइबेरिया वाले जो जंगल है जो रशिया में पाए जाते हैं वो भी काफी नजदिक है उत्रित रूफ के इसलिए वहाँ पे ठंडी पाई जाती है वहाँ से भी काफी हवाई आती है अगर हिमाले ना होता तो हमें हमेशा ठंडी लगती रहती तो यह हिमाले जो है मारी रक्षा करता है आगे बात करेंगे यह प्रभावी जल विभाजक के रूप में हिमाले काम करता है मानसूनी पौनों को रूप कर उप महादेप में वर्षा का कारण भी बनता है अगर बात करें जो मानसूनी हमाई जो इधर से आती है वो इसी हिमाले परबत की वज़े से रूख जाती यह नहीं तो आगे निकल जाती है और चाइना वगेरा में बारिष कराती हमारे यहां उतनी बारिष ना होती है इसलिए यहां पर आधरिता जो है उसको रोकने का काम करता है हिमाले परबत आगे बात करेंगे जल और इस्थल का वित्रण जल और इस्थल का वित्रण किस तरह से हमारी जलवाई को प्रभवित करता है तो जल हमें पता है कि देर से गरम होता और देर से ठंडा होता है अगर वहीं बात करें स्थल की तब टाइम तक येपर ठंडा बना हुआ है अगर दो जगह से ठंडी है तो जो जगह थंड़ होती है वहाँपे वाहिदाप जादा हुआ है क्योंकि यहां पर हवाई नीचे बैठती है जो जगह गरम होती है वहाँ पर वायुदाब कम होता है क्योंकि हवाई ऊपर की तरफ उठती है और एक चीज जो यहीं पर जान लीजे जहां वायुदाब ज्यादा होता है उधर से हवाँ चलती है और जहां कम वायुदाब होता ह उसको cover करने की कोसिस करती है यही चीज यहां पर मानसून में भी होता है जब यह सागर ठंडा है अभी गर्मियों की बात करें इस थलखंड गरम हो गया है सागर अभी भी थ्रोलर ठंडा बना हुआ है तो हवाई इधर को चलेंगी और यही मानसून लाने का कारण बनती है जै यहां से आद्रता उठाएगी और यहां पर एक स्कृष है तो इस तरह से हमारी जर्वायों डिसाइड होती है यहाँ पर जो समुधुर रहिषत से दूर हो जाएगा तो कर्मीयों में बहुत ज़्यादा कर्मी पड़ेगई और कर कर रेखा भी यहीं से गुजड़ती यह वाले एरिया से होगर गुजड़ती है। उत्तरप्रदेश से थोड़ी दूर पे है उत्तरप्रदेश से उकर नहीं गुजड़ती है लेकिन उसके थोड़ा सद्धच्छड से उकर गुजड़ती है और यह बहुत जादा गर्मी का कारण बनती है आगे बात करेंगे समुद्र तरल से उचाई अगर कहीं कोई बात करें यहाँ एक्जामपल ले लिए जैसे आगरा और दार्जिलिंग दोनों एक ही एक चांस पर इस्थित हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश में आगरा है उत्तर प्रदेश में आगरा हो गया दार्जिलिंग यहाँ पर इस्थित ह पश्रिम मंगाल के सबसे उत्री कोने पर है डार्जिलिंग तो दोनों एक ही एच्छांस पर रहती है लेकिन जो डार्जिलिंग वाला एरिया है वह हिमाले के प्रभाव के एकरान थोड़ा उचाई पर है इसलिए वहां पर ठंडा मौसम बना रहता है जबकि आगरा वाला एर इधर से गई यहां पर लहती है उसके में लाजितर बंब यह बहुत बारिश highs वाला पर थार वाले पठार ऑदर 0 हवाओं को इसलिए यह वाला एरिया जो है सूखा रह जाता है आगे यह यहां पर टक रहेंगी अरावली वाले परबत से इस वाले परबत से और इसके बाद यहां से हवाइं मुढ जाती है उसके बाद कराची में पाकिस्तान के तरफ चले जाती है इधर नहीं जा पाती से अभी अमने बात की गर्मियों में दछडी पश्चिमी मानसुल में चलती है इसुन से समुद्र के कराँ पर में वर्शा होती है एक थंडियों में दिसमबर के टाइम पर बारिश होती है जब मांसून वापा जाने को निवर्तन का जाता है तो उत्तरपूर्वी सीथ कली नहवाओं की वज़े से ही निवर्तन होता है जो इस थल से समुद्र की ओर होती है और यह तमिलाडू में काफी बारिस कराती है आपने सुनाओगा कि थंडी के टाइम पर जो है तमिलाडू में बाड़ा गई चन्नाई में बाड़ा गई यह सब इन्हीं कारण इन्हीं हवाओं के कारान होता है उत्तरपूर्वी हवाओं के कारान होती है पक्षिमी विक्षोप किस तरह से आता है यह भूमद्र रेखा वाला जो एरिया वहां से आद्विता उठाती है यह हमाएं उसके बाद जो है अगर दिल्ली के बात करें तो ठंडियों में कभी-कभी ओला पड़ता है दिल्ली में बारिस होती सर्दियों में इस वज़े से वायुदाब बहुत कब हो जाता है उस वायुदाब को कवर करने के लिए समुद्र से हवाएं उठती है उस वायुदाब को कवर करने के लिए आती है और यह मांसून को लाने का भी कारण बनती है तो मांसून लाने में हेल्प करती है हमारी जलवाई को निर् इधर आश्रेलिया और इधर इसिए एमेरिक है तो जब अपनी हो जाता है अपनी बहुत गरम हो जाए तोने अच्छा-कासा बारीश होगी बाल जब बनता है तब ये में बहुत सूखा बगगर हो जाता है अच्छा नहीं आता है वाला पानी धंडा हो गया घरम हो गया तो सूखा的时候 इघर वाला पानी ठंडा हो जाता है तो इधर शूखा पढ़ जाएगा और इधर बारेगी मॉन्सुन आएक काफी बारिस काई तो यहीं चीज आप सकते हैं में यहाद रख सकते हैं झाहिए एक जुन को जादा तर यहां पर मौनसून आ जाता है और एक साखा इधर जाती है और यह वाली साखा जाएगी तो यहां पर मांसीर राम में काफी बारिस कराएगी मेगालाय में उसके बाद धीरे धीरे आगे जाएगी और इसकी आदरिता कम होती जाएगी यहां पर जैसे ज पूर्वी घाट पे नहीं होगी दक्कन के पठार की तरफ वजह से उसके बाद जब यह आगे बढ़े की इधर रावली से टकराएगी यहां पर विंध्यन रेज है इधर सत्पुड़ा रेंज है थोड़ा बहुत यहां से जाएगी हवा और थोड़ी आदृता लेके जाएग पर इधर जो है जो दोफने खंड वाला एरिया है वहां पर भी सूखा पड़ा रहता है और यहां पर आते आते इस जगए पर आते तो सब हावाओं की आत्रटा कई धर वाली साखा भी आतरिता खत्म होजाती इधर की भी कटम हो जाती है तो ले में सबसे कम बारिस होती है, सबसे ज़ाधा मासिन राम में, सबसे कम ले में और एक चीज़ और यहाँ पर देख लीजboo, यह वाला एरिया, कोरो मंडल तड कहते हैं तमिलनाडू वाला ऐरिया यहां पर दिसंबर में बारिस होती जो लोटता हुआ मांसून होता है उससे यहां पर बारिस होती चन्नाई बगारा में थोड़े एरिया में आगे बात करेंगे सर्फ से जादा वरशा हम ने देखा था भी मासिन्राम मेगाले में सबसे कम लेह में सबसे चोटा दिन सबसे चोटा दिन होता है तो सबसे चोटे दिन से सुरू करते हैं हम से सुरु काफी दूर है अब यहां पर हम बात कर रहा है लेकिन इसा नहीं होता है और जो प्रतिवई है जिस साइड़ पे उसके सुरि आ जाएग वही वाला एरिया जादा गर्वी पड़ेगी जहां पे किर्णवे सीधी पड़ेंगी तो सुरु सीधा बागर रह पर झाह तो करक रेखा पर काफी सर्दी पढ़ती है और यह 22 दिसंबर का दिन होता है जब सीधा मगर रेखा पर चमकता है उस टाइम पर करक रेखा पर सबसे छोटा दिन होता है 22 दिसंबर को आगे बात करेंगे यहाँ पर इधर वाला जो यह यह वाला चीज है 21 मार्च यहाँ पर हो उनकी बात करें तो सीधा जो है सूरी कहां पे चमकेगा सीधा सूरी चमकेगा करक रेखा पर जब करक रेखा पर सीधा चमकता है तो हमारे यहां सबसे बड़ा दिन होता है की जून और यहां पर वहीं मकर रेखा पर सबसे चोटा दिन हो जाएगा तो 21 मार्च को हमारे यहां स साइट तो एक बार फिर से 23 सितंबर को दिन रात बराबर होंगे जब जीरो डिग्री पे चमकेगा तो यह सब चीजे हो गई पूछी जा सकती है वीडियो पसंद आया हो तो लाइक को सब्सक्राइब कर लिजेगा आरो यारो या फिर वीडियो का पेड टूप जैन करने के लि हैंगो परवत स्रेडियां जुड़ी हूई है पहली हिंदु कूस्रैणि इधर कनलोन परवत उसके नीचे यहां से हिमाले शुरू ने पढ़ना है तो हिमाले की सबसे उत्तरी पिर ढती है जयस का अब ये तीनों जो स्रेडिया किस का भाग है इसका bon अब नेपाल में इस्तित अब नहीं नहीं की थी अच़ेंट है अबसद प्रांसिमाले की सबसे चोटी कौनसी है कि सबनेबार graduating कि यह होगई विश्व की सबसे उंची चोटी आगे बात करते हैं अब नीचे जो आएगा प्रहद हिमाले के बाद अगले जो सुरेडी है यह पीर-पंजार और धौला-दर धौला-धर यह लगू हिमाले के पार्थल्ण, नगू हिमाले को मद्ध हिमाले भी का जाता है पूछ लिया जाता है मद्ध हिमाले या लगू हिमाले में कनफीजन नहीं होना चाहिए तो मद्ध हिमाले और लगू हिमाले एकी चीज है आगे जो सबसे कम उचाई वाली और सबसे जो दच्छडी श्रणी है वो है शिवालिक अब इधर जो आता है यह सिवालिक शिवालिक पूरा यहां से लेकिं यहां तक फैला हुआ है इस्थी इस दिहां है और इसे पूछा जाता है कि कौन से क्रम में पूर्व से प्रषिम तरलएगाईच यह पहते हैं कामेट और देवी चक्ट doğ09 उत्राछंड में उसके बाद यह वाली जो परवस्रेड़ी है यह सभी नेपाल में है यह भारत में नहीं आती है तो सबसे पहले यहाँ पे हो गई यहाँ पे पस्चियम से सुरू करते है पहले धौलागीरी जो कि नेपाल में इस्थी थे फिर आती है अन्यपूर्णा फिर आती है एवरेस्ट फिर मकालू और यह है यह सबसे उची चोटी है वह है कंचन जंगा और यह पूरी तरह से भारत के छेत्र में आगर केटू की बात करें तो पीओ के वाले एरिया में जो पाकिस्तान ने 여러ग क्षमीर है उसमें इस्थित है केटू लेकिन कंचन जगा पूरी तरह से सिक्किन में भारती हिस्से में इस्थित है आगे बात करेंगे इधर तीन चार पहाडिया हैं जो पूछी जा सकती है अनाचल प्रदेश में एक है डाफला अभी यही क्रम याद होना चीर डाफला मिरी अबोर और मिस्मी यही से आके जब यहां से ब्रह्म पूत्र नदी निकलती है तो नामचा वर्वा सही घूम जाती है और भारत में प्रवेश कर जाती है तो नामचा वर्वा अनाचल प्रदेश में इस्थित है आगे बात करेंगे चाइना और अनाचल प्रदेश की सीमा पर है नामचा इसे भी उत्तर से अरेंज करने को आता है पहले पटकाई बूम आती है उसके बाद नागा पहाड़ी आती है फिर लास्ट में आती है मीजो पहाड़ी पटकाई बूम नागा और मीजो पहाड़ी फिर मेखाले की तीन पहाड़ी है जो इसी क्रम में आद होनी चाहिए गारो ख यहां पर बीच में इंटर करते हैं यह राजमहल पहाड़ी है यह वाली राजमहल पहाड़ी है उसके बाद पूछा जा सकता है यह सभी जो पाहड़ियां दी हुई है कि स्क्रम में है पासिम पूरब तो यह चीजें इंपॉर्टन्ट है उसके बाद यहां पर कैमोर पहाड़ है कैमूर रेंग जोत्तर प्रदेश के दच्छडी एरिया में है मध्य प्रदेश से सटी हुई उसके बाद यहां पे गड़जात पाड़ियां जो की उड़ीशा में इस्तित है यह सब आपके दिमाग में इमेज होनी चाहिए कि कहां पे किसके उपर किसके नीचे क्या है यह म पाड़ी परिस्तित है तो महादेव पाड़ी परिस्तित है अब महादेव पाड़ी सत्पुडा का ही पाठ है लेकिन इसकी सबसे उची चोटी अगर पूछा जा तो धूब गड़ है और यह हो गई विंद्यन रेंज अब यहां से नर्मदा नदी निकलती है ताप्ती नद में स्तित नहीं अस तरह से कोशन आता है तो मनड़ इस्तित है बर्दा इस्तित है और गिर स्तित है ंदौके दिल्री से लेकर रजस्तान होते वे गुझराट तक फैली हुई अरावली परिस्तरडी अगर सबसे उसी Central प्यलीげ, तो स्थान में इस्थित है आगे बात करते हैं पॉरी घाट की पर पाश्वी घाट में पर डभट में यहां सबसे पहले पर्वश्वी घाट करें और इसका नाम है महाबलेश्वर और यहां पर आती है ब्रह्मीगीरी पर अब यह यह बाबा बुदन की पाड़ियां जो कि करनाटक में स्थित हैं फिर एक जो सबसे नीची आती है यहां पर दोद्दा बेटा दोद्दा बेटा पश्मी घाट और पूर्वी घाट जहां पर मिलता है तो यहां पर एक नील गिरी परवस्ट रणी है तो नील गिरी की सबसे चीचोती है अब आगे यहां पर पूर्वी घाट की बाद करें तो सबसे पहले यहां पर महिंद्गीरी पर्वस्ट रणी या तियोड़ी और दो पहाडियां यहां पर आंद्र प्रदेश में नल्ला और वेली कुंडा अगर पूर्पी घाट की बात करें तो यहां की जो परवस्त्रेडियां उसमें गैप पाडियां यहाद के लगाता हृए इधर जो जादा जो पाड़ यह नदियों की वज़से हो गया है बहुत सारी यह यहां पर नदियां आ जाती है पूरा जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है उनकी वज़े से यह पाड़ियां कट गई है इसलिए गया पाया जाता है तो यह चीज पूछी जा सकती है कौन सा कटा वटाया कौन सा लगता रहे तो यहां पर महेंद करी नल्ला मल्ला वेली पाड़ी या फिर इसे इलाइची पाड़ी भी कहा जाता है तो नल्ला मल्ला वेली कॉंटा जवारी सेवराय पंचमलाई पालनी उसके बाद काड़म यह सभी चीज इंपॉर्टन है ध्यान से देखेगा उसके बाद यहां पर एक परवस्ट नड़ी आती अराकान योमा जो बू आकरतिक संरचना की बात करें तो भारत को जो है छे पार्ट में डिवाइट क्या गया है और यह सभी छे पार्ट देख लीजे पहले उत्तर और उत्तर पूर्वी हिमाले पूरा पहला नमबर हो गया फिर उत्तरी भारत का विशाल मैदान यह दूसरा वाला पार्ट हो च्राइब मेयदानी पार्ठ हो जो की मैदान का नमबर फिर आता है भारत के मोन जो चोटे लखशी हे पिया और पर निकोबर्ड दूमो एधोर बागे की बात्ति हमाले की जूधे ही किस वज़े से हुई तो भारतिय प्लेट और यूरोशियन प्लेट के आपस में टक्राव की वज़े से हिमाले की उत्पत्ती हुई थी अब इसकी बात करें हिमाले जो है जम्मु कस्मीर लद्दाग से पूर में अनाचल प्रदेश तक फैला हुआ है टोटल अगर लंबाई जाएंगी पीठी के एक्जाम के लिए इतना ही बॉट नहीं है अब अगर पूछा जाए हिमाले किधर की तरफ चोड़ा है किधर की तरफ सक्रा है तो पश्चिम के साड़ यानि लद्दाग और जमु कस्मीर वाला जो एरिया वहां पे इसकी चोड़ाई ज्यादा है और ए याद रखेगा आगे बत करें भारत की ओर उत्तल में यहीुमाले तिब्दक की ओर यह ऑउतल में ऑुतल है और की ओर ये ऑउतल है पार्त फॉर्व Papila को नेम्ण प्रकार से अगे बात करते हैं प्राधेशिक अगर संकल्पना की बात करें तो हिमाले को चार पार्ट में पंजाब ही आल्य काह गया है इसकी पान्द एक लमभाई 650 किलो मीट्र जम्मू कस्मीर हिमाचल वाला जो एरिया उसे पंजाब हिमाले कहा गया है आगे बात करेंगे कुमाउं हिमाले जो जादर उत्रा जोटी है कुमाउं हिमाले की अगला है यहाँ पर नेपाल हिमाले जो की काली और तीस्ता नदी के बीच में इस्तित है नेपाल हिमाले इसकी जो लंबाई है अगर पुछा चारों में सबसे ज्यादा लंबाई किसकी है तो यहां पर नेपाल हिमाले की और सबसे कम लंबाई कि तो कुवाउं हिमाले से पहले वाले की तो नेपाल हिमाले के लंबाई 800 किलो मीटर है और इसी में सभी प्रमुक पर्वस रणी है सबसे उची वाली यहीं पे इस्तित हैं माउंट एवरेस्ट इस्तित हैं कंचन जंगा धौला गिरी मकालू यह सभी नेपाल हिमाले के पार्ट आगे बात करते हैं आपर अब ट्रांस हिमाले क्या होता है तो ट्रांस हिमाले या फिर इसी तिब्बतियन हिमाले भी कहा जाता है ट्रांस हिमाले और ब्रिहध हिमाले के बीच में जोन पाया जाता है इस जोन का नाम पुछा जा सकता है तो इसका नाम है इंडस सांगपो ज दधाक च्रड़ी जसक्र उमल sumalade का runners आते है कारा क्पूरम को उच अआशिया की रीड भी कहा गया क 70 कि यहां sharer Andi तो यहां पर बनाथी बनाती है भारत का सबसे गहरा गॉंज कहुंसी नदी बनाती है लग मकून 6200 मितन तो अगर कोई जो नदी है आ रही है उंचाही से और गर्टा enumah Uber को जा जाता है जान ऐा नुमहान हिमाले जिसे हेमाद्री कहा गया है इसका तीन नाम में ब्रहन हमाले या फिर हमात्री इसका विस्तार कहां से कहां तक है तो चंदू नदी से लेकर नाम चा वर्वा और्णाचन पृदेश में अब्रेंट जोन जोन में Central का जाता हुआ इसके द्वारा यह दिनावाले माले से अलग होता है प्रमुक परवच चोटियां कौन सी उचाई चोटियं मुट्व और इसे थोड़ी से भी बढ़ गई है 0.46 सेथ इसमें बढ़ भी गई है जिसमें चाइना पाइना और नेपाल ने मिलकर इसकी लंबाई फिर्शन नापिती जिसमें कुछ पॉइंट बढ़ देई है कंचन जंगा की बात करें तो 8,592 मीटर है मकालू पॉइंट देख लिए जिसे ब्रियाद हिमाले का पूर्वी भाग है वहां पर पश्मी भाग की तुलना में अधिक उचाई पर बर्फ मिलेगी मतलब हम उपर चालू करें तो बर्फ जो है ज्यादा उचाई पर जाने पर मिलेगी पूर्वी भाग में जबकि पस्मी भाग में थोड़ा कम दूरी पर जाकर ही बर्फ मिल जाती है यहाँ पे जंगल वगरह जादा होती है पूर्वी भाग में और नाचल प्रदेश के साइट आगे बात करते हैं ब्रियाद हिमाले का जो परवतीर ढाल है वो उत्तर की ओर मन्ध है दच्छड की तीव रहें उत्तर की ओर मतलब अगर नेपाल की तरब से चड़ें उधर के साइट से चलें तो आसानी से चड़ा जा सकता है लेकिन दच्छड के साइट अगर इंडिया की साइट से चड़ें तो बहुत तीव रढ़ाल बना हुआ है ब्रेहत हिमाले के मधिवर्ती भाग मे यह घंग यमन और उनकी कुछ धायक नदियों का उद्कम होता है सबी नदियां हिमाले से निकलते हैं लगबग, परवस्त रणियों को काटकर भेहने वा हमकर के के जाता है लगू हिमाले को शिवालिक जो लास्ट वाला हिमाले उससे अला करता है इसके औस तो चाहिए की बात करें तो 3000 मीटर से 4500 मीटर तक इसकी उचाहिए औस तन ब्रहाद और लगू हिमाले के मद्ध में बहुत सारी घाटिया पाई जाती है जहां परेटन बहुत विक्सित हुआ तो इसमें कस्मीर घाटी आती है लाहुलिस्पीती आती है कुल्लू घाटी आती है कांगला घाटी आती है सब रहेत और लगू हिमाले के बीच के पार्ट है आगे बात करेंगे लगू हिमाले को महाभारा स्रणी अथ्वा हिमाचल स्रणी के नाम से भी जाना जाता है तो मह सब्सक्राइब करें मदें माजर मेसे प्रणंट में द दोर्य के बादाल करते हैं शोटे-चोटे गासो के मैदान पाई जाते हैं इन्हें क्या कहा जाता है उत्राखंड में इसे बुग्याल कहा जाता है या फिर पयार कहा जाता है तो मर्ग पयार ये बुग्याल इस अभी सेम है उत्राखंड में बुग्याल ये पयार और जम्मू कस्पीर में मर्ग आगे यहाँपर लगू हिमाले और शिवाले के बीच में कौन-कौन सी जो छेतर पाए जाते हैं तो शिमला पायजाता था मसूरी, चक्राता, नैनी ताल रानी खेत, दार्जलेंगे यह सभी लगू हिमाले और ब्रिहाध हिमाले के बीच में ही काट मांडू घाटी भी इस्ति से वलन की उत्पति से वनाए जो हिमाले से नदियां आती थी उसके बाद आउसाद लाती थी उसका निक्षेप गौस पे वलन पड़ा इस तरह से शिवालिक का निर्माड हुआ है और अगर नवीनतम की बात करें हिमाले का कौन सा बाड पार्ट जो है सबसे लाश्ट में बना होता है उसे जो दल्दली एरिया होता है जहां पर नदियां जो है पत्थरों से निकलने के बाद सामने दिखती है उसके बाद दल्दल का निर्माड करती है उसी को कहते हैं तो तरही एरिया किसका पार्ट है तो शिवालिक का सबसे निचला पार्ट है फिर आते हैं शिवाल और लगु हिमाले के बीच में कौन सा एरिया से तो देहरादुन और हरी द्वार जो है शिवालिक और लगु हिमाले के बीच के बाट आते हैं अब उत्तर पूर्वी हिमाले की बात करें जिसे पुर्वांचल परवस्ट्रणियां भी का जाता है तो ऐसे फैला हुआ है नामच उसके बाद अनाचल प्रदेश और म्यामार की सीमप पर एक पहाड़ी जिसका नाम है पटकाई बोम तो यह भी अनाचल प्रदेश में यह आएगी आगे आप नागलेंड में नागा पहाड़ी इसके बाद मलीपूर में मलीपूर पहाड़ी मीजोरम में मीजो पहाड़ी त जो कि असम मड़ीपुर और नागालेंड तीनों में फैले हुई है बरेल स्रणी फिर आती है मिकर स्रणी मिकर कहां पर है तो यह सम में है फिर मेगाले में है गारोखासी जैनतिया जीलों के बारे में तो कुछ कोश्चन जो कौमन पूछे जाते हैं और लगभग सभी एक्जा सबसे बड़ी खारे पानी की जील या फिर सबसे बड़ी जील या फिर सबसे बड़ी लैगून जील तो चिलका जीली होगी जो की उड़ीसा में इस्थेत है अब लैगून जील कौन सी होती ही जो समुद्र के किनारे होती ही तट से लगी हुई होती है वो समुद्री पानी स भारत की आंत्रिक भाग में इस्थित्थित्च सबसे बड़ी खारे-पानेकी जहील कौनई सी है तो ये तो बात हो गई थी अभी जो हमने सबसे बड़ी जील देखी वो तटिये भाग में इस्थित थी लैगून जील थी अब आंतरिक भाग में इस्थित जो कि लैगून जील नहीं है वो कौनसी है तो सांभर जील है सांभर जील कहां स्थित है सांभर जील राजस्थान में स्थेत है अभी ये सबी जिल हम मैप के माध्यम से भी देखेंगे जिसे याद करने में आसानी हो ज्यादा रटने ना पड़े भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील कौन सी है मतलब पीने योगी पानी का होता है जो खारे पानी का नहीं होता समुद्री जल जिसमें नहीं मेनाद जील में ही गिरती है और यहीं पर एक प्रतियोगिता भी होती है जो ओडम के टाइम पर एक प्रतियोगिता होती है नौकायन वाली जिसमें नौका की रेस लगती है वो भी मेनाद जील में ही होती है आगे बात करते हैं भारत की सबसे उचाई परिस्थी जील कौन सी है पहाड परिस्थे जील है, यह इस पर एक नेशनल पार्क भी जो तैयल वह ए बारत है बारत का, गी जुब लाम जाओ, तो यह किसपी बना हुआ है, किसपी निर्मित है यह निर्मित है? आगे बात करेंगे यहाँ पर, आप कुछ यहाँ पर जीरे देख लीजें जो मैप के माध्यम से डिसकस की गई है सबसे पहले उत्तर से सुरू करते हैं तो लद्दाग से सुरू करेंगे यहाँ पर लद्दाग की तीन प्रमुख जीले हैं सबसे लददाग में ही इस्तित है आगे बात करेंगे यहां पर जम्मू कस्मीर की जीलें देख लीजे जम्मू कस्मीर की डल जील है वुलर जील है जो भी हमने देखा वेरी नाग जील है मानस बल जील है सेसनाग जील है जहां जहां पर नाग लगा रहे हैं वो समझ लीजेगा जम्मू कस्मीर की जील है और यह वूलर्ड जी जो हमने देखा था भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील ऌए तो कुछ जीले हैं यहां पर जिनके बारे में कुछ विशैस्ता भी पूछी जा सकती है महाराना प्रताप, रेनुका जी, चंद्रताल, पोंग डैम, रेनुका जी काफी पूछी आतीज, इसलिए याद रखेगा, आगे बात करते हैं, उत्राखंड की कौन कौन सी जील है, तो जिसमें जिसमें ताल लगा होगा, वो सभी उत्राखंड की जीलें, जैसे नैनी ताल, स रात ताल, राकस ताल, देवताल, खुर्पा ताल, नौकुछिया ताल, रोकुण, इसके लावां और भी कई ताल आपको देखने को मिल सकते हैं, आगे बात करेंगे राजस्थान की कौन कौन सी जीले हैं, तो राजस्थान की हैं, कई सारी यहां पर जीले हैं, और बहुत स दिंडवाना जय समंध राजसमंद सांभर जील जो कि सबसे बड़ी खारेपानी की जील आंत्रिक भाग में इस्थित, प्री 16 जील है राजस्थान में फटे सागर है और धेबर जील एक है तो यह सभी जीले जो है, ितर और रूप सॉरज कुण्ड जील क्याहां परिस्टीत है हरियाना में अस्थित है सुरज कुण्ड का मेल मेला अगे बात करेंगे अब यहां पे उत्तरपुरु की जीलि देखते हैं तो सिक्की में जो हमने देखा था सबसे उचाई परिस्थीत जील के आहे हैं करने तो दो प्रहु जील एहां करें तो मड़िप्रदेश की मद! माद प्रदेश और भोज ताल ऑर यहां प्रिश वाले तो भोज्टाजीष पर इस्थे थे मंद्रीषी उड़ी सा की जीर चिल का जी उड़ीषा की जीर काफी अब रहरें उड़ीषा में पुलिकट जील जो है यहां परिस्तेत है आंद्र प्रदेश और तमिलाडू की सीमा पर तो आप्शन में जो पूछा जाएगा उसमें कोई एक ही राजी दिया होगा यह फिर दो राजी एक साथ दिया होंगे तो जिसमें यह दोनों युक्म रहें आंद्र प्रदेश और तमि अगरी सीमा पर उस्तेत है आगे बात करेंगे परदिये केरल की तीन अधीन प्रमुदी जील ठीन तो व्यमिन जील और चार जीले केरल ते लंगान की कासी तो प्रमुदी जील 이상 ही जो में जिले हैं, पहली है हुसेन सागर, फिर है उस्मान सागर और नागार जू horrंट सागर तीनों सागर कहां पर स्थित है, तेलंगाना में स्थित है अब गुजरात की जीले यहां पर देखे, गुजरात की जीलों में दो प्रमुउफ जीले पहली है नल सरोवर दूसरी है नारायन सरोवर नल सरोवर और नारायन सरोवर जो है दोनों गुजरात में स्थित है अब महारास्ट की एक मात्र जीले जिसका नाम है लोनार लेक और लोनार लेक क्रेटर जीले और कहा जाता है कि ये उलका पिंड गिरने से बनी हुई है इसके उपर ऐसे गड़ा बन गया जिस पर पानी भड़ जाता है तो यह एक जील का निर्माण कर देती है और यही है लोनार लेक तो यहां पर सभी जीले हमने कवर कर ली अब आगे देखते हैं जल प्रपात के बारे में जहर्णों के बारे में तो एक जहर्णा पूछा जाता है कि सबसे उचाई परिस्ति जहर्णा कौन सा है सबसे लंबा जहर्णा कौन सा है तो जो प्रपात है सबसे लंबा जहर्णा जो की सरावती नदी परिस्तित है करनाटक में दूसरा है यहां पर कुंचिकल जर प्रपात कुंचिकल कहां परिस्तित है वाराही नदी पर करनाटक मे अगर आप सीधे सीधे बात करें, जो steps में कुछ ज़ड़ने होते हैं, क pak सीधे कंचीकल चाई होती है, वो जोग प्रपात की ज़या है आगे बात करते हैं शीव समुद्रम जल प्रपात कहां पर इस्तित है तो कावेरी नदीपर करनाटक में इस्तित है नदियों के नाम भी याद रखने है किस राजी में इस्तित है ये भी याद रखना है हँंडुरुजलप्रपात जो है ये सुंण रेखा नदी परिश्दी थे राची जारगंड में कपिलधार जो है कपिलधार जलप्रपात कहां परिश्दी थे नर्मिदा नदी पर मद्धी-प्रदेश में इस्थे थे अगे बात करेंगे चित्रकूर जलप्रपात यह इंद्रामती नदी परिस्तित है बस्तर है चित्रकूर जलप्रपात चित्रकूर जलप्रपात को कहते है दूद सागर जलप्रपात कहा परिस्तित है तो मांडवी नदी पर गोवा में इस्तित है गोवा में कौन सी नदी है मां तर से भारत के सबसे उत्री छोड से सुरू करते हैं दच्षड तक जाएंगे तो लदाख में कौन-कौन सी जो घाटियां है वो पूछी जा सकती है तो सबसे पहली घाटी है मर्खा घाटी यह लदाख में इस्तित है इसके अलावा नुब्रा घाटी नुब्रा नदी से निर अब कश्मीर घाटी के बारे में जो कोशन बन सकते हैं तो यह है कि कश्मीर घाटी को अगर जम्मू से कनेक्ट करना हो तो कौन से दर्रे से हुकर जाना पड़ेगा तो बनिहाल दर्रे से जाना पड़ेगा बनिहाल दर्रा कश्मीर घाटी और जम्मू को जोड़ता है इसके आगे बात करते हैं हिमालचल प्रदेश में कौन कौन सी घाटी है तो यहाँ पर कई सारी घाटिया हैं और बहुत सारे परेटन छेटर यहाँ पर विक्सित हुई हैं तो पहली यहाँ पर जो घाटी है वो है चमबा घाटी, चमबा घाटी में कुछ परेटन इस्थल हैं जो पुछी जा सकते हैं चमबा घाटी से सम्मधित कौन से हैं, तो डलहोजी यहीं पर है भारमौर है, खजियार है, तो यह सभी हिमाचल प्रदेश में इस्थित परेटन इस्थल हैं जो कि चंबा घाटी में आते हैं अगली जो घाटी यहां पर हिमाचल प्रदेश की वो है कांगडा घाटी पहली हो गई चंबा दूसरी हो गई कांगडा घाटी यहां पर एक सांस्कृतिक जो परेटन इस्थल है एक फेमस जगह है जिसका नाम है धर्मसाला वो इ हमने नदियों वाले श्यक्षन सिंधुन नदी तंद्र में देखा था लाहुल घाटी किससे बनती चंद्र लडू लगा नदियों से पिर आते हैं मालला घाटी मालला घाटी को connect को चोटा लोग रहते हैं जो हीमाचर प्रदेश के होते हैं जी नें पंगवाल और भोटी का जाता है इसके जाते हैं लेकर की अंधे स्थेत है तो दोला धर और पीर पंजाल के बीच में स्थेत है कुलु घारी जो है धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में सदम फीरती सांग़लाघाटि सांगलाघाटि को एक अन्य नाम से भी जाना जाताई कि नहीं बासपा गाटि बासपाई परी नाम सिस में प्रस करण जो कि मली करन्त एक हट वाटर का सीमा प्रफट की सीमा के पास स्थेते किन्न और घाटी किन्न और घाटी से होकर अगर पूछा जाए कौन सी घाटी ऐसी है जिसे हम हिमाचल प्रदेश के अंतिम गाउं तक पहुंच सकते हैं जिसका नाम है चिटकुल तो किन्न और घाटी से होकर जाते हैं आगे बात करते हैं उत्राखंड की घाटी तो द हिमाले वाले चप्टर में हमने इसे कवर किया है, तो दून घाटी लगू हिमाले और शिवालिक के बीच में इस्ते थे, फिर आती जोहार घाटी उत्राखंड में इस्ते थे, इसी को मिलाम घाटी भी कहते हैं, इसी को गौरी गंगा घाटी भी कहते हैं, तो पुछा जा सकता धर्म गंगान अदी द्वारा यह निर्मेत धर्मा गाटि कहा परिश्टी थे उत्रगानद में शोर गा diyorsun चीन के गा अब यहां पर फिर से देख लिए उत्राखंड वाली नेलांग हो गई सोर हो गई धर्मा फूलों की घाटी इसके अलावा जोहार घाटी और दून घाटी नेक्स्ट है सिक्किम में दो प्रमुग घाटिया है पहले चुम्बी घाटी जो है सिक्किम भूटान और तिबबत की स यहां पर कूंछ धाडियान पाकी जाती है उन्धैयों के नाव है तो रोडो 2 आग इन्यों मिलती है तो सिक्किम की उधागग घाटी एगे बात करते हैं नागलेंड नागलेंड फ्रेशधित cycle運 पाेटियान से जफूलों से दखी रहती कि उसकी फूलों की घाटी कहा झाता है जुकू घाटी अगे बात करते हैं पश्रिम मंगाल में एक प्रस्शिद घाटी जिसका नाम है तो ऑला में वेली पशिद अन्धर सब्सक्सकर भी आugenा है औरkey नेक्से नेक्स्ट कमिल नाडू की घाटे यहां पर दिल्य और कि अलब गोड़ा झाटे हैं आजहां जाटे फूलों जो वेले ओफ्लावर्स है, वो उतरा खंड में स्थी थैं, दोनों में कन्फ्योजन होता है, तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजेगा, सबसे पहले प्रिथिभी की गतियों के प्रकार कितने होती है, तो दो तरह की गतिया होती है, और इसी में क इंगलिष में पुछा जाए तो इसी को रोटेशन कहते हैं तू एक्ष पर घुमती है जो यो साडुञे सूरे के चारों तरफ चक्र लगाती है अब अक्षपर जुकी हुई है साड़े तेस डिग्री पर यह सीधा मैंने बना दिया लेकिन थोड़ा से तिर्छा होना चाहिए बस समझने के लिए मैंने बनाया है यहां पर बात करें अगर विश्वत रेखा की तो यहां पर जो चाल ह आगली तो पर अपने अक्ष पर खूमती है तो विश्वत रेखा पर जो इसकी चाल होती है वहती है 16272ck प्रतिखंटा 1670 km पर आर की गती होती है यह बात की जारी विश्वती रेखा यानि भूमद रेखा पर जो जीरो डिग्री होता है वहां पर अब करक रेखा और मका रेखा पर स्पीड अलग होती है 1275 km पर आर 1275 km पर आर अगली जो गती है उसे कहते है परिक्रमण गती अफिर इसी को वार्षिक गती भी कहा जाता है यह इंग्लिश में बोले तो रिवुलिशन इसकी को कहते है जब प्रतिभी सूर्य के चारोंड चक्क्र लगाती है अब एक दीर वृत्ताकार जो कख्षा इसमें चक्क्र और इस टाइम पर इसकी जो चाल होती है एक लाग साथ हजार किलोमेटर पर आर्ड मतलब इस टाइम पर ज्यादा इसकी जाल होती है आगे बात करेंगे घुडन यान यहां पे परिब्रवन इसको डीटेल में देखेंगे प्रतिभी अपने अक्ष के सापेज किस दिसा में इसका आक्ष हो गया इसके सापे पस्टिम से पूर्व घूमेगी मतलब यह वाली जो दिसा है इस तरह से घूमेगी अगर इसे गोल गोल एक बॉल मान ले तो इस डिरेक्शन में घूमती हुई प्रतिध होती है अगर अक्ष की बात करें तो उस पर अगर प्रतिभी से हम कि इसी दूसरे गरा को जिसे चंद्रमा वगरा को किसी देखें या किसी दूसरे पिंड को देखें तो हमें दिखाई देखा कि वह पूर्व से पस्टिम की और भूम रहा है तो यह बस अपने रोटेशन के काराण ऐसा दिखाई देता है आगे बात करेंगे गुणन की चाल कि आगे बात करेंगे इसी घुड़नन के काराण जोरभाटा भी आते हैं तरंगों की अपने इदिशा बदलती है जोर भाटा किस तरह से आते हैं क्योंकि यह कई चीजों से प्रभावित होता सूरे चंद्रमा की जो एक आकर्षाण सकती होती है उससे प्रभावित होता है प्रिथभी की जो गुरुत्वा कर्षाण सकती होती है यह प्रिथभी जो अपने अच्छ पर घूमती है उससे एक अपकेंद्रिये बल उत्पन होता है जिसे ही जो और भाटा आते है तो अपकें अब परिक्रमण यानि revolution क्या होता है तो प्रतिवी सूर के चारोर वित्ताकार गती से चक्र लगाती है तो एक लाग साथाजार किलोमीटर परार इसकी चाल होती है और कितने टाइम पर यह अपना चक्का सूर के चारोर पूरा करती है प्रतिवी तो 365 दिन 5 गंटे 48 मिनट 46 सेक तो इस तरह से यह revolution के कारण यानि परिक्रमण के कारण यह होता है जो लीप यर वगर्ण होता है आगे बात करेंगे इसका और क्या-क्या प्रभाव पढ़ता है तो इसी वज़े से दिन रात का छोटा बढ़ा होना होता है जैसे कि अगर हम बात करें अगर हमारे करकर एखा पर सूर सीधा चमकेगा तो हमारे यहां दिन बढ़ा होगा रातें चोटी होंगी उसी तरह से मकर एखा अगर चमकेगा तो वहां पर है दिन बढ़ा होगा रातें चोटी होंगी यह विश्वत रेखा यहां पर दिन रात बराबर होते हैं यह परिक्रमण के कारण ही होता है रिति परिवर्तन भी इसी के कराण होता है जब सूरी की किरणे करक रेखा पर सीधी चमकती है तब ही हमारे यहां गर्मियां पढ़ती है करक और मकर एखाओं का निरधारण भी इसी से होता है क्योंकि सूर की किर्णे इधर वाले पार्ट पे हमेशा तिरची पढ़ती है इधर नहीं जाती है यही इसका लास्ट पॉइंट है उसके बाद फिर से ही वापास जाने लगती है यहाँ पर प्रिथिवी के परिक्रमण की आगे हो जाता जैसे करक रेखा का भाग आगे हो गया तो वहां पर गर्मी पढ़ने लगेगी इसी तरह से चीज़े होती है आगे बात करेंगे विशू जो विशू वाला टाइम होता है भी देखेंगे इसमें उपसवर और अपसवर यह सभी चीज़े जो परिक्रमण के का दिन सबसे बढ़ा होगा गर्मी होगी 21 को और दिन सबसे बढ़ा होगा उसी तरह से बीच में यहाँ पे 21 मार्च की बात करें, तो यहाँ पे विश्वत रेखा पर सूरी सिधा चमकेगा, ना करक पे यह ना मकर पे, तो हमारे यहाँ तिन रात बराबर होगा, 21 मार्च को इसी को विशू कई आ जाता है, इस टाइम पे भी ना शूरी करक रेखा पर यह वाला कॉंसेप्ट मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था जलवायू वाले सेक्षन में देखा था अब अपसवर कब होता है तो अपसवर होता है चार जुलाई को इस टाइम पे सूरी से प्रिथिपी की दूरी अधिक्तम होती है 152 मिलियन किलोमेटर होती है यह हो अगर बात करें उपसवर की यह यह उपसवर इस टाइम पे प्रिथिफिवी सूरी के सबसे नजदी का जाती है 147 कारेचे सबसे पास होती है हमारे लेकिन हम करकर एका परिष्थित और यह तीन जन्वरी का टाइम है इस टाइम पे तीन जो और और होँ ऑल रही हैं मतलब मक करा दो आगे करेंगे तो पता होगा आपको जब पृतिवी के बीच में चंद्रमा अब यहां पर बीच में चंद्रमा जाएगा तो प्रिथिवी सूरी का प्रिथिवी पर नहीं पड़ेगा और यहां पर सूरी ग्रहाण लग जाएगा और यह जो सूरी चंद्रमा और प्रिथिवी तीनों एक ही दिशा में अगर एक ही रेखा में होते हैं तो इसे क्या कहते हैं इसे कहते हैं यूती तो इसे कहते हैं यूत चाहे चन्द्रमा पर बढने लगे तो चंद्रमापर सूरी- प्रिधृजफिकार्वा नहीं पहुंचेगा और उन होता है तो बड़ा दिखाई देता है तोड़ा सा इसे कहते हैं मिन इस चॉटाँ पर सूट भूत के से भ यहां पर नीले का संबसुर्पर लूब राली पुर्णमा वाले चान्द होगा उसी को ब्लू मून कहेंगे तो ब्लू मून का भू से कोई संबंध नहीं है आगे बात करेंगे ब्लड मून क्या होता है तो पूर्ण चंद्रगहाण के दौरां जो चंद्रमा लाल हो जाता है यह पृती पृती पूरी तरह से छाया आ बीच में पृधिवी आजाएगी सूर्य और चंडरमा के बीच में और पृधिवी की चाय चंडरमा बार पड़ेगी उस टाइम पर चंडरमा का जो रंग है थोड़ा-थोड़ा लाल दिखाई देता है इसी को कहते हैं बलड मून क्योंकि थोड़ा प्रकास उस पे तो पर सू पर दर्साईएं सबसे पहली बात करें तो सदा भाषर या फिर अर्द सदा भाषर टाइब के वन पए जाते हैं दोनों एक ही पढ़ेंगे तो यहाँ पर सदा भार और अर्द सदा भाहर वाले बनों में आता है पंडपाती वनों में जहां पर बिंदी रखिये ये वाला एरि परवती वनों को ऐसे दर्शाय गया है यह वाला एरिया निलगिरी पाड़िया वगरा वहां पर परवती वन पाए जाते हैं लेकिन बहुत कम पाए जाते हैं इसलिए वह नहीं दर्शाय गया है आगे बात करेंगे अनूप वन या फिर वेलांचली वन कौन से होते हैं जो दलदली एरिया में होते हैं इसे दलदली वन भी कहा जाता है अनूप वन भी कहा जाता है जो ज़्यादर तर डेल्टाई छेतर होते हैं या फिर कोई जील अगर है जिसे यहां पर चिलका जील है तो तो यहां पर कुछ जो झीले पाई जाती हैं उसके आसपास जो वन होते हैं उसे भी अनुप वन ये फिर दलदली वन भी का जाता है यहीं सभी डलदली वन हो गया जीसे डार्क में दिखाए गया है आगे बात करते हैं आपर कुछ और चीज़ें जो पूची जा सकती है जैसे वनों को किस अनुसूची में रखा गया है तो अनुसूची नंबर साथ में रखा गया है साथवी अनुसूची में तीन सूची आती हैं इसके अंतरगत एक संग सूची होती है एक राजी सूची एक समवर्ती सूची तो वनो को सात्वियन सूची के अंतरगत समवर्ती वाले सूची में रखा गया है समवर्ती सूची में रखा गया है वनो को और इससे समवर्ती सूची में कब डाला गया था तो 42 समविदान संसोदर 1976 में से राजी सूची से निकाल कर समवर्ती सूची में डाला गया था तो यह चीजी बात है जो सूची वगरा पूछ ली जाती है आगे बात करेंगे कौन-कौन सा आर्टिकल या कौन-कौन सा अनुछेट जो है वनों से सम्मधित है तो पहला यहाँ पे मूल करतब्य में आता है जो 51 वाला सेक्षन है मूल करतबियों में 5153 में मूल करत दिये हैं मूल करतबि 11 है उनमें से जो जी वाला है उसमें दिया गया वनों के बारे में वनो और मती जीओं सहित प्राकरतिक पर्यावराण की रच्छा और समवर्धन कड़ना प्रतेक नागरिक का मौलिक करत कर्टबब होगा यह दिया गया है 51a के जी में फिर एक और आर्टिकल है जो इसे सम्दित है वनों से सम्दित है जो कि ए 48A, ये नीती निदेशक तत्तु की बात की जा रही है, 48A क्या है नीती निदेशक तत्तु, इसमें राजियों किसे कहा गया है, राजी मतलब देश, यहाँ पर राजी से कहा गया है कि देश के परियावरण का संरच्छन और संवर्धन के साथ साथ, वन और वन इजियों की इसे बहुत जब पूझे आथार में पढ़ना है पहला प्रकार आद्रूश्टलिक बंदिय सदाबाहरवन और इसी के अंतरगत 380 सदाबाहरवन भी देखेंगे तो सदा बहर बन कौन शेहां पर बारिप एनथा जड़ परसंट से से ज्यादा होती है व फघ की माइज़ दो सेंटीम Ahh निंखोगा पाए जाते हैं अब इसमे कौन कौन से ब्रिच आएंगे जो सदा बाहर वनों में होंगे जो सदा बाहर वन होते हैं वो हमेशा घने रहते हैं और उसमें लंबाई बहुत उचे उचे पेड़ पाये जाते हैं क्योंकि वन घने रहेंगे तो सूरिक का प्रकास प्राप्त करने के लिए वनों की जो ब्रिचों की जो लंबाई है वो बढ़ती चली जाती है और बहुत लंबे लंबे ब्रिच पाए जाते हैं और इसी तरह के जो जंगल होते हैं जो सदावार वनों होते हैं उसी में रोजवूट पाए जाता है उसी में महोगनी वाला पेड़ पाए जाता है एरनी जाता है सुब्या सब्सक्राइब करते हैं इसमें से जो हूफ साइडर और में आ क्योंकि कभी अपर इतेजिए पाती हुजाते हैं सदा वार सब quase अपनी पंतियवार उनुसरा सब्सक्राइब आते हैं जो अपने ज़ीड़ा से तोड़ा सा कटना ना पड़े तो यह हो गए सदावार वन वाले लक्षण आगे बात करेंगे यहां पर उस निकटी बन दिए पंडपाती वन जो कि मांसूनी वन भी कहलाते हैं यह कौन से वन होते हैं इसमें दो टाइप होता है एक है आध्र पंडपाती वन दूसरा है सुस्क पंडपात तो उत्तर पूरभी राज्य वाला नॉर्थेटर्ण एरिया आता है हिमाले का जो निचला भागय तलहटी वाला एरिया वह आता है इसके लावां पश्चिमी घाट के बात करेंगेमालीजिय पश्चिमी घाट और इसका जो इधर वाला पार्ट है ऴूर्भी ढैसनी वन मे इसके लाबान जो उडिसा वाला भाग है वो भी आता है इसी आद्र पाथी पैंपन में और इसमें तो साल पाए जाता है इसमें सागवण पाए जाता है महुँआ अवला कुसुम और चंदन ये सब है श्युकर में और प्राद करें गवार कखो और में एक पाथार अपिए जो सुस्क परणपाथीवन इस्क में अपति है एक अपनी पत्तियां गिराते रहते हैं एक डंठल दिखता है इसके लाँ उत्तर प्रदेश में आसे वे जाते हैं विहार में मद्ध परदेश में गुजरात में और इसमें कौन-कौन से व्रिच हाएं गे पीपल आता है नीम आता है तेंदू पलास साल ये सब यह आते हैं सुष्क पणपाती वन में पीपल का आपने नीम का पेंड देखाऊगा कोई-कोई मोसम में इसमें बिल्कुल भी पत्तिया नहीं होती हैं आगे बात करेंगे उश्ड कटेबंदी कटीले वन कौन से होते हैं इनमें जो वर्षा की मात्रा बहुत कम पाई जाती है। 36 गड़ में मद्ध प्रदेश में उत्तर प्रदेश में इन सभी एरियाज में जहां पर वर्षा कम पाई जाती वहां पर कटीले वन पाई जाते हैं इसमें कौन-कौन सब रिच आएगा तो अकासी आएगा खजूर आएगा यूफोरी आएगा बबूल आएगा बेर आएगा जो भी कटेली जो वन असपती होती है वो सभी आती है उसने कट बन दिये कटेले वनों में आगे बात करेंगे परवती वन इसमें कौन-कौन से वन आएगे तो इनकी जो उचाई होती है काफी ज़्यादा होती है पहाड़ों पर पाई जाते हैं लगभग 1800-3000 मीटर की उचा चावड़ी वन पाइजाते हैं वोते नुकिली पाहि होते इसमें यह काफी उचाई पर होते हैं जिनकर भीच वाला एरिया होताही जाड़ जाड़ों चाड़-जैम्यार। लेकिन 3000 मीटर से उपर उचाई पर पाय जाते हैं इसमें लाड़ चाता है बढ़ चाता है देवदार आता है चिलकोजा मैपल एश यह सभी ब्रिच किसमें आएंगे अलपाइन वनों में आएंगे जो परवती वन का ही एक भाग है तो यह सब ब्रिच पूछ ले जाते हैं कौ कि जाते हैं ब्रिच ने के बाद ही खजूर इक भार टाड़ करते हnt ग्रिच सुनदर्वर और पाइंब ने देसांतर क्या होता है यह जानने के बाद ही आप किसी जगह का टाइम निकाल सकते हैं तो सबसे पहले अक्षांस को इंगलिस में कहते हैं लेटी हुई रेखाएं होती है बस याद करने के लिए इसे लेटी हुई जो रेखाएं होती है उसे लेटी हुई यानि अक्षांस बोल मिलाएं पृतवी पर, पृतवी के केंदर से किसी बिंदो को मिलाएं, और एक रेखा घीचें तो ये वाली रेखा जो बन किया रहे हैं वही है अच्छांस, इस तरह कि जो रेखाएं वो 0 डिग्री से यानि यह वाली जो अक्षान्स रेखा जिसे भूमद रेखा के नाम से जानते हैं उसके इधर से चलती जाती है और यहां तक आकर यहां पर 90 डिग्री यानि द्रूव है यह हो गया उत्री ड्रूव इधर हो गया यह दचछडी द्रूव अब यहां पर उत्री गोलार्त की बात करें बीच वाली जो 0 डिगरी है सबसे लंबी एक्षान्स रहा यही विशुत रहा वाली होती पुछा जाए अगर सबसे छोटी एक छांस रेखा कौन सी होती है तो 90 डिगरी वाली जो द्रूवों वाली होती है उत्री द्रूव और अच्छडी द्रूव यह केवल एक बिंदी होती है प्रॉपर रेखा भी नहीं होती है इसलिए कभी कभी यह 181 जो है इसको 2 माइनस कर द गरेख लिए अगर इस तरह वाला जो यह स्थित्य है जीरो से लेके नाइनटी वाला इसको अगर इस तरह से अगर वे 111 km की दूरी होती है नेक्स्ट मीहां पर यह पर शुख्यांतर रेखाया नेज्यांट्यर करते हैं जह सकते हैं लांगी व्यम्माथ является बुक्रेंदानिये इक खामीयथ इसके पॉर्व को बेंडिया रखायए है उसी को एक standard रेखा मान लिया गया है उसी को एक Kalpnik रेखा उसमें उसे होती हुई जाती है इसी को कहते हैं GMT यानि Greenwich Mean Time इसका GMT का full form भी पुछा जा सकता है Greenwich Mean Time अभी जो रेखा है GMT वाली यानि घ्रििं वीच वाली। यह सिर्फ लंदन से कर जाती है। नन्ध कि इता ही। यह उ.- टूब में अगर से बाखन भी निएiszरा से लागी से इप फ्रांगे महाधीप इसके अलाव़ हुआ ङहां पर टीन देसों से अगर वा डिखा हुआ तो recruited बुर्किना फॉसो से और घाना यहां पर बाकिन सहीं 2 नहीं पूछी जाएंगी इसमें बाकि के और आरो यारो या फिर वीडियो के एक्जाम में मिल सकती हैं इसके लावा जो अफ्रीका महादीब के बाद या अंटार कटिका में जाती है उसके बाद दच्छडी दुरूब में इंटर हो जाती है आप एक बार वर्ल्ड मैप को खोल लीजेगा आगे बात करेंगे देशांतर र कॉप्शिमीद यसांतर की बात करें तो टोटल यहाँ पर मिला के 180 तक जाता है 180 यह अगतर हो जाएगी लेकिन यहाँ पर आखरी वाली रिखाएगी 180 डिग्री वाली वही आपको इधर भी मिली थी क्योंकि प्रथिभी गोल है आपको इधर से भी जाएगे तो 180 डिग्री पर जरूर पहुँचेंगे तो इधर 180 डिग्री हो गई अब यहां पर बीच में 0 डिग्री भी एक बार ले लेते हैं इधर यह 1 हो गया 180 प्लस 1 प्लस इधर अगर एक बार इसको छोड़ दिया जाएगा इधर हमने एक बार इसको गिल लिया था 180 डिग्री को अब इधर छोड़ देंगे तो 179 हो जागा टोटल यहां पर एड़ करेंगे तो 360 देशांतर रेखाएं होती है 180 प्लस 0 डिग्री वाला यह 1 हो गया उसके बाद एक रेखाई हो गई इधर वाली कितनी रेखाएं हो गई 179 टोटल में आके 360 रेखाएं होती है और 360 ही हमारी अगर प्रतिवी एक बार घूम जाए तो 360 डिग्री पर यह घूम जाती है मतलब एक चक्कर पूरा हो गया आगे बात करेंगे विश्वत पर ही सबसे ज़्यादा दूरी होती है और धीरे धीरे यहां पर बढ़ते जाएंगे जैसे बढ़ते जाएंगे तो दूरी बिल्कुल नहीं रह जाती है तो यही वाली दूरी पुछी आती है कि विश्वत रेखा पर देसांतर रेखाओं की आपस में दूरी कितनी होती है तो 111.32 km होती है विश्वत रेखा पर देशांतर रेखाों के बीच में आपस में दूरी, आगे बात करेंगे, 1 डिगरी अगर देसांतर प्रिथिवी को घूमना है, तो इसको कितना समय लगेगा तो यह याद कर लिए कि चार मिनाट का समय लगता है एक डिगरी घूमने के लिए प्रतिवी को साथ इंटू चार तो यही मल्टिप्लाई करके आप पूरा मिनट निकाल लेंगे तो 1440 मिनट आएगा अब 1440 मिनट दिया हुआ है इसे हमें घंटे में चेंज करना है तो 60 से भाग दे देंगे क्योंकि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं तो 60 से भाग देना पड़ेगा और और परघंटे में पूरा करती है आगे यह और जानलीजे प्रिथिपी जो है प्रिष्टीम से पूर्व अपनी दूरी पर घूमति सब को vertices को पढ़िये चंचे belts में तो पश्चिम से पूर्व अपनी धूरी पर मिलबी घूमती है और सूर्य पर्व में उदित होता Hawk mare में निकलता है सोर्य तो जब सूर्य पूर्व में निकलेगा जो पूर बाद में दिन होता है अगर हम अनुनाचल प्रदेश जाएंगे तो सुबह जल्दी जल्दी हो जाएगी और गुजरात में वही सुबह बहुत देर में होती है तो इस तरह से पूर वाला एरिया जो है समय आगे रहता है पस्चिम में समय पीछे रहता है थोड़ा अभी किस त अंतर में स्थित है हमारा पूरा देश जो है यह बीच वाली रेखा जीरो डिग्री हो गई हमारा पूरा देश यहां पर इस्थित है तो पूरा का पूरा देश हमारा पूर्वी देश अंतर में ही इस्थित है उत्री गोलार्द के पूर्वी देश अंतर पर तो हमारा जो म अगे बात करेंगे यहाप अगे वादे बात करेंगे की लाएं बृर्ण से होकर मानांक समय और कि साथी कुछा है वीक ग्रीन डिगरी से कीतना अग्य चलता है तो यह साडाहे पांच घंटे हमारी समय आगे चलता है अब आगे िवं कहते हैं कि यह ब्रीन जितना अग्या ऑग्यानितथि अग्या Чomy पर भीन आप स्थान की वैल्यू तो इस तरह से आप समय निकाल सकते हैं कि ग्रीन विज से कितना आगे है या कितना पीछे है अगर पूर्वी लिखा रहे तो अगर पश्यमी लिखा रहे तो वह मतलब पीछे है अगे बात करेंगे इसी तरह से तीथी रेखा भी यहां पर हमने देखा था जीरो डिगरी उसके बाद आती तो वही 180 तेहां जो प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है इसे कहा गया है तिती रेखा अभी जो तिती रेखा ये पूरा जो जीरो डिग्री देशांतर है पूरे को नहीं कहते हैं तिती रेखा को थोड़ा से घुमा दिया गया बीच-बीच में जहां पर स्थल खंड हो वहां पर घुमा दिया जाता है कियो इसा क्या जाता है क्योंकि स्थल खंड बीच में आ जाएगा वहां पर रे उमाई जाएगी तो एक देश सिधे कोई गुजार दी घही तो एक रेखा में अलग अगर तिथी हो जाएगी तो यहां पर confusion create हो जाएगा महारा आने वाले लोगों के लिए इसलिए जो तिती रेखा है इसको बीच में सागर के बीच में ही घुमा दिया गया है प्रुशंत मासागर की बीच एधर दचनी वाल एधर ऑस्टेलिया हो गया इधर एसी आऊ गया तो अब हमें 180 डिग्री के अगर इधर जाना हो तो डेट जो है एक आगे बढ़ जाएगी अगर इधर हम जाएंगे तो मतलब यह हो गया पस्षिमी वाला क्योंकि यहां पर जीरो डिग्री है तो यह हो यहां जाती है कि चारों तरफ रेत-रेत होनी चाहिए तभी उसे मरुष्थल का जाएगा लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ रेत ही मरुष्थल होगा एक जहां पर पुरा पहाड जैसा हो लेकिन बारिष न होती हो जैसे उत्री दुरूवों की बात करें पुरा बरफ जमी रहती दो एक बरफ जमीरती लेकिन बारिश नहीं होती है तो एक ही परिभासा हो सकती ही मरूशथल की कि जहांपे वार्षिक वर्षा जो है 25 सेंटीमीटर से कम हो तो वो चेतर मरूसथली चेतर में बदल जाएगा वहाँपे बारिश नहीं हो रही है मतलब हो मरुस्तल है आगे बाद करेंगे मरुस्तल के प्रकार कितने तरह traffic से हो सकते एंड़ू भर उसकते तो यह पढ़ने के लिए समझने के लिए 4 तरह से यहां पर divide क्या पहले तोगस नकटिवरस प्सका कझा जाता है दूसरे अधूरते हैं कर्कट रेका और बीच Yes जैसे हमारी पृतिवी है यहां पर भूमद रेका यहां पर करक रेका यह मकर रेका तो इनके बीच में ज्यादा तर जितने भी मरुष्थल पाए जाते हैं यहां पर टेंपरेचर जो है बहुत ज्यादा होता है अधिकतर यह जो गरम वाले मरुष्थल होते यह 20 से लेके 30 जो पर आगे बात करेंगे ठंडे मरुष्थल जहां पयाएं वोफ ठंडर रहता है पूरा रहता यह तो काफी सब्सक्राइब लद्ध the same reason gaher white opposite 2 दो टाइप मरुस्थ़ दोनीस式 stays समुद्ल के किनारे तट हो पर पर पाये जाते हैं और जयादा तरकिस प्रभाव से बनते हैं अगर पूछा जाए तो यह ठंडी में जो महासागरी धाराएं होती है जो महासागर की धाराएं आपने कभी पढ़ा होगा तो महासागरी धाराओं के प्रभावसे मरुस्थल बनते हैं इसका एक्जामपल एक है अटाकामा मरुस्थल जो कि दख्षड अमेरिका में पाया जाता है इंडीज परवत के आसपास आगे बात करेंगे चौथा जो टाइप है वो है द्रूवी मरुस्थल अगर पूछा जाए कि प्रधिवी पे सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है और उसमें कहीं भी द्रूवों का नाम आप्शन हो तो यहीं वाला सबसे बड़ा मरुस्थल होगा इसके अलावा ज्यादे तर यह नहीं दिया रहता है ओप्शन में सहारा दिया रहता है तो सहारा सबसे बड़ा होगा द्रूवों पर जो यह मरुस्थल है उत्री द्रूफ दल्षडी द्रूफ दोनों जो है सबसे ठंड़ा मरुस्थल है विशो का आगे बात करेंगे अब कॉंटिनेंट वाइस देखेंगे मैप के माध्यम से जितने भी कॉंटिनेंट है वहां पे कौन-कौन से जो मरुस्थल हो पाए जाते हैं तो सबसे पहले अफ्रीका कॉंटिनेंट अफ्रीका महादीप से सुरूबात करेंगे सबसे बड़ा अगर वीश्यो का मरुस्थल गाँ इसता है रिश्टा में ताव मनें अपट हो गाँए है और मुस्टम नारो के एछ साइड में अपरिका के अब में इक अब सब्सक्राठी में। इसकोट कह सक सबसे बड़ा और कोंसा है आँ है यह कहां से कहां तक साहरा मरू利 तो यहां देखिए इधर अट्लांटिक महासागर हो गया है इधर लाल सागर है तो इनके बीच में फैला हुआ है पूरा साहरा मरुस्तन पूरा उत्री अफ्रीका को गेरे हुए है आगे बात करेंगे यहां पर किस किस देसों से इसकी सीमा लगती है कौन-कौन से देसों में पहला हुआ है साहरा मरुस्तन तो यह मरोक्को में है मरितोनिया में है माली में है अलजीरिया में है ट्यूनिश्या में है लीबिया में मिस्र में है चाड में है सुडान में है मिस्र में एक नदी है नील नदी उसको कहा जाता है कि मिस्र की जीवन दाइनी है मतलब यहां पर जो मिस्र की जो सभेता है यहीं पे इसका जनम हुआ तर नील नदी के आसपास तो सारी जगर पे मरुस्थल है लेकिन यहां पे थोड़ा अच्छी कासी थोड़ा खेती वगरा भी हो जाती है मिस्र में इसलिए कहा गया है नील नदी को मिस्र की जीवन दाइनी नदी क्योंकि चालों तरफ मरुस्थल है और कहीं पर अगर नदी में मिल गई तो वहां पर खेती वगरा अच्छे से हो जाती है आगे बात करेंगी जो देशों के नाम यहां पर दिये गए हैं सारा मरुस्थल कि कहां कहां पर फैला हुआ है यह आपको आरो यारो पीसियस के एक्जाम के अगर पूछा जाएगा अगर पीटी के एक्जाम में तो सिर्फ इतना पूछा जाएगा किस महादीप में इस्तित है तो अफ्रीका महादीप में सारा मरुस्थल इस्तित है अगर ज्यादा कुछ पूछना होगा तो सिर्फ इतना पूछा जा सकता है कि अफ्रीका के कि साइ आगे बात करेंगे नामीब मरुस्तल और इसकी जो सीमा है वो नामीब्य देश में जादे नामीब्य देश में इसके लावाँ अंगोला और दच्छड अफ्रीका में भी सीमा फैली हुई है अब यहां पर देख लेते हैं नामीब कहाँ पर है 집नामीब यह वाला मरश्थल है और यह जा के काला हारी में ही मिल जाता है काला हारी जो की दच्छड अफरी नामीबिया में फैला हुआ है नामिब जैसा 되어 यहाँ पर शाम पहले मेप से देख लीजे यह वाला है गोबी मरं तकले मकान है यहाँ पर इदर लद्बाक है यह थार का मर राजिस्थान में इसके लाओं इरान में देस्टे कबीर और वाले जो प्रायदीप है यहाँ परकाई ब्रॉस्थल पाए जाते हैं तो इसे अरब मरुस्थल भी कह पूरे को मिलाके इसके अलावाँ रभ रस्तर पर जो है कौणि कॊन से देशों में फैला हुआ है तो सबसे पहले तो सव्य अरब मुखिता इसके नावा जोर्डन से लेकर इराग तक अगर आइसे से बात की जाए पूरब से प्हुपिर तो जौर्डन से लेके इराग तक इस पूरा जुर प्रैदीक है ये वाला पूरा मरुष्थल है आगे बात करेंगे और आश सब्सक्रणियन करें है भारत करिब सब्सक्राइब दॉर प्राइप मरुष्थल यहां बोढ़ल बेह लुकर मभा में म् wanngun त vanilla मकान नंग टॉबिक्ट मुझ में और पूरा चीन वह धर्शल यह तार मुस्धान वय्यक्ता क्देश में और फ़ेह वह दो होगा कि फर्फार गरम यह घंडाघ लृट अब बीच करें रमेरिक बठीं मेरिक अमेरिका में प्रमुक औरन वी पोच्ष सोच्षिपेत तो सबको मिला के ऊसको नाम पोछा जाता है अब इसकी कहां कहां पर जाते ही तो मुखेता युएस से वह है तेकंड वाला मैक्सिकों में भी फैला हुए इसके हUNGर और बार आध्ल सट्रिन कैसे अहां तो यहां मैक्सीको तो म antiqu पूरी तरह से अमेरिका में स्थितेंगे जकि यह तो हमने उत्री अमेरिका कॉंटीनेट की ती अब यहां पर दछड़ी अमेरीका में आते हैं तो यहां पे दो मरुस्तल हें प्रभू авएक हो गया यह अटाकामा मरुस्तल धुसरा यह दच्छड में पैटागोनिया मरुस्तल एक तरिफर चली अमेरिका के दचली छोर पर आगे बात करेंगे यहांपर जो यह यह उस्च्छ मरुस्तल सकताओ यह उश्ण मरुस्तल और यह एंडीज परवत के पस्ची में प्रसांत महाजागर के तड़ फैला हुआ है यह यहां पर दाच्छडी अमेरिका में यहां से यहां तक फैली हुई है सबसे लंबी परवत माला इंडीज परवत माला और इसी के आसपास ही है यह यह अटाकामा मर फ्रच्ट बूल फेला हुआ पेटागोनिया मरुस्तल तो मुखेता एंवे अर्जोंटीना में फैला हुआ है के लावा दच्छड पूर्व चिली में भी फैला है थार्च्छ में, पैटागोनिया मरुस्तल नेक्स्ट यार पर ऑस्ट्रेलिया महादीब अचलेया मैं कई सार यह कंट्री आता है जो कि है ऑस्टेलिया इसी को पूरा पढगना है तो पहले है यह पर great Victoria Benut you do he a यह वाला मरॉस्थल है और यह देखा सबसे बड़ा मरॉस्थाल का सबसे बड़ा मरॉस्थाल है अगे बात करें और जो गिंप्सन सब्सक्ताइब क्या चितने यहां पर मरुस्तल के तो यहांपे सभी मरुस्तल विश्यू जिस्फ याद करने में आसानी हो और इससे बाहर आपको विश्व के मरुस्थलों में नहीं पूछा जाता है अक्सर इनी में से कोश्चन आपको मिल जाएंगे वीडियो पसंद आया तो लाइक को सब्सक्राइब कर लीजेगा आरो यारो या फिर वीडियो का पेड टूट जाइन करने के लिए 7355459135 पर कॉंटेक कर सकते हैं इसमें एक्स्प्लेइन टेस्स सीरीज के साथ जितने भी शॉर्ट नोट वगर हैं वो सब आपको प्रोवाइड किये जाएंगे